आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो, प्रश्न है यहाँ पर अभिकथन और तर्क से संबंधित। अभिकथन में कहता है कि इलेक्ट्रोफोरेसिस में उपयोग की जाने वाले मैट्रिक्स में आमाप का नियंत्रण करने योग्य छिद्र होना चाहिए और तर्क कहता है छिद्रों के आमाप को बदलने के लिए एगरोज की सांद्रता को परिवर्तित किया जा सकता है। तो ये दोनों कथन तो सत्य लग रहा है। चलिए इसकी जांचते हैं। तो पहला में ये अभिकथन में कह रहा है कि इलेक्ट्रोफोरेसिस में हम लोग किसका यूज करते हैं? एगरोज का यूज करते हैं ना। किसका यूज करते हैं? एगरोज का। जिस पर क्या होता है कि हम उसमें एक छिद्र रखते हैं। जैसे मान लेते हैं कि यह अगर एगरोज जेल का प्लेट रहता है तो इसको हम लोग क्या करते हैं, धनात्मक और ऋणात्मक इलेक्ट्रोड से जोड़ते हैं। इसमें एक गड्ढा होता है, एक पोर होता है, जिसमें हम डीएनए, आरएनए या फिर प्रोटीन के अणुओं को हम रखते हैं और उसके मिश्रण को हम उसके आवेश के आधार पर और उसके आकार के आधार पर हम उसको गति कराते हैं, जिसके कारण इसका सेपरेशन यानी कि अलगाव होता है, है ना। तो यहाँ पर ये होता है, तो कहता है यही कि अगर ये पोर के साइज को, ठीक है, यानी पोर का क्या जो साइज है उसका माप का नियंत्रण करने योग्य छिद्र होना चाहिए। तो बिल्कुल सही बात है, योग्य छिद्र होना चाहिए। इसके पीछे कारण है कि इससे हम क्या होंगे, जो अवांछित खंड होंगे, है ना, जो अवांछित खंड होंगे हम उसको जो है अस्वीकार कर सकते हैं, उसको हम लोग रिजेक्ट कर सकते हैं, हम उसका गति नहीं कराएंगे, इससे हमको ये फायदा होगा। तो बहुत अच्छी बात है, ये ऐसा हो सकता है। लेकिन जो दूसरा कहता है, क्या हम छिद्रों के आमाप को बदलने के लिए एगरोज की सांद्रता को परिवर्तित किया जा सकता है? तो किया जा सकता है। इसकी परिवर्तन कैसे कर सकते हैं? तो हम जानते हैं कि ये जो एगरोज जेल होता है यह एक प्रकार का पॉलीसेकेराइड है। क्या है ये एक प्रकार का? यह एक प्रकार का पॉलीसेकेराइड होता है जिसको कि लाल शैवाल से प्राप्त किया जाता है। कहाँ से इसको प्राप्त होता है? यह लाल शैवाल से मिलता है और यह जो होता है एगरोज गर्म जल में घुलनशील होता है। क्या होता है यह गर्म जल में यह घुल जाता है, है ना, और जेल का निर्माण करता है। जब इसको ठंड करते हैं, ठंडा करते हैं, ठंडा करने पर यह जेल बनाता है, है ना। तो यह जेल की तरह संरचना तैयार हो गया है हमारे पास। इसी जेल का यहाँ पर ये एगरोज जेल की पट्टी यहाँ पर होती है। तो यहाँ पर कहा जाता है एक चीज ये बात कि अगर अगर हम इसका कंसंट्रेशन को, इसकी सांद्रता को घटा बढ़ा दे तो ये क्या हो सकता है, इसके छिद्र के आमाप को हम बदल सकते हैं। तो इसमें कोई दो राय नहीं है, ऐसा ऐसा संभव है। जनरली क्या होता है, अगर एक प्रतिशत सांद्रता रहे, है ना, इसका वजन और आयतन से जेल का, तो इसके पोर साइज जो होता है लगभग 150 नैनोमीटर होता है, जबकि जीरो दशमलव वन सिक्स प्रतिशत अगर जेल का है तो इससे जो है 500 नैनोमीटर का इसका पोर का आकार हो सकता है। तो हम ये आसानी से यहाँ पर देख सकते हैं कि जय सांद्रता के बदलने पर निश्चित रूप से इसका पोर का आमाप जो है बदल सकता है। तो यह संभव है। कथन दूसरा भी यहाँ पर क्या है, सही है। लेकिन यहाँ पर यह बात हो रही है कि अभिकथन और तर्क अपने अपने जगह पर दोनों सही है, लेकिन यही तर्क इसकी व्याख्या हो जाएगी यह बिल्कुल स्पष्ट नहीं कर रहा है, है ना। तो इसका मतलब ये सही से व्याख्या नहीं कर रहा है, इसका मतलब अभिकथन और तर्क दोनों तो सही है ही, लेकिन इसकी यह सही व्याख्या नहीं कर पाता है। तो इसका सही उत्तर जो होगा ये बी नंबर हो जाएगा, है ना। उम्मीद करता हूँ आपको ये उत्तर समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।